राजस्थान प्रदेश के सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि कल जो है वो साहित्य सीरीज़ टू जो टेस्ट है जिसका आयोजन करना था, लेकिन तकनीकी कारणों से आयोजित नहीं कर पाए। अब जो 26 तारीख को जो टेस्ट लिया गया था, 26 मई को, उस टेस्ट में बहुत सारे विद्यार्थियों ने बहुत ही अच्छा प्रयास करके अच्छे अच्छे उत्तर भेजे और अपन ने पहले ये बात कही थी कि जिन विद्यार्थियों के उत्तर सही होंगे, ज़्यादा सही होंगे और समय से प्राप्त हो जाएंगे, तो उन विद्यार्थियों के नामों का अनाउंस जो है वो अगले वीडियो में किया जाएगा। ये अपन आ, मतलब पढ़ रहे थे और अपनी ये योजना थी। तो इस योजना के मुताबिक मेरे पास कम से कम हज़ार विद्यार्थियों के नाम, यानी हज़ार विद्यार्थियों के द्वारा मुझे उत्तर प्राप्त हुए हैं, हज़ार से ज़्यादा ही होंगे। तो इसके लिए, लेकिन कई विद्यार्थियों के नाम अगर नहीं भी आए हैं, मान लो नहीं भी आए हैं, तो इसका कारण क्या-क्या हो सकता है। एक तो देखिए, जिन विद्यार्थियों ने, जैसे मान लो स्पष्ट जिनकी फ़ोटोज़ नहीं आई थी, जिनके उत्तर पढ़े नहीं जा रहे थे, तो उन विद्यार्थियों का नाम इस बार शामिल नहीं किया गया है। जिन विद्यार्थियों ने, कई विद्यार्थियों ने, बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने उत्तर बहुत सही भेजे थे लेकिन अपना नाम और एड्रेस नहीं भेजा। बहुत सारे विद्यार्थी जिनके उत्तर है वो उत्तर तालिका प्रकाशित होने के बाद प्राप्त हुए हैं। उत्तर तालिका प्रकाशित होने के बाद तो आपको क्या करना है, आप आपके कितने उत्तर सही हुए हैं, अर्थात कितने प्रश्न सही हुए हैं, उनकी सूचना मुझे अवगत करवानी थी। फिर बाद में फ़ोटो भेजने से कोई मतलब नहीं। फ़ोटो भेजने का मतलब है उत्तर तालिका जारी होने से पहले पहले। तो आज से थोड़ा सा परिवर्तन भी किया गया है। क्या परिवर्तन किया गया है, यानी अब हम क्या करेंगे, जैसे ये जो अपनी ए, ए, उत्तर तालिका जो है, उत्तर तालिका को थोड़ा और लेट जारी करेंगे ताकि सभी विद्यार्थियों को अवसर प्राप्त हो सके। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जिनके पास जो फ़ोन है वो शाम सुबह ही मिलता है, यानी जैसे माता पिता के पास रहता है और वो शाम को आने पर देखते हैं। तो उन विद्यार्थियों का जो मुझे सुझाव प्राप्त हुआ बहुत सारे विद्यार्थियों का, तो उनके मुताबिक थोड़ी देर से जारी करेंगे आज, यानी आज की जो उत्तर तालिका है वो लगभग कल 10 बजे तक जारी करेंगे, ताकि उस समय तक आप जितने भी विद्यार्थी हैं वो उत्तर भेजे भेज सके, ताकि हम अगले वीडियो में आपके नाम अनाउंस कर सकें। अब 26 तारीख को जो विद्यार्थी मेरे पास जिनके नाम आए हैं उनके नाम मैं अनाउंस करता हूं। सबसे पहले देखिए, मेरे पास जिला नागौर से निशा बोरा, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय बिंचावा, जो कि मेरे ही विद्यालय की छात्रा है, बहुत ही होनहार बालिका है। अभिषेक शर्मा, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय बिंचावा डिडवाना से, जो मेरे ही विद्यालय का बालक है। अरविंद खरवास, ग्राम कालीसर, तहसील उदयपुरवाटी, जिला झुंझुनू से।
बहुत बहुत धन्यवाद। Shakoor Khan, Veer Tejaji senior secondary school Nand Barmer से, जिनके उत्तर समय पर प्राप्त हुए। आरती गोदारा, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय बिरलोका खींवसर नागौर से। गिरधारी लाल गोदारा, शहीद प्रेम सिंह नगर बाड़मेर से। गोविंद शर्मा, श्री सनातन धर्म वरिष्ठ उपाध्याय लालसोट जिला दौसा से। देव बेनीवाल, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय रत्तासर बाड़मेर चौहटन बाड़मेर से। देवी कुमारी राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय विद्यालय आलपुरा बाड़मेर से, जिनका उत्तर, जिनके उत्तर समय पर प्राप्त हुए। ऋचा शर्मा राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय मावा डीडवाना नागौर से। ममता पारीक ग्राम बाड़ेला जिला बीकानेर से। पर्वत सिंह राठौड़ ग्राम चिबोड़ा तहसील सलूम्बर उदयपुर से। जनवीर सिंह राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय टोटरी धौलपुर से। रामकुमार राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सुमेरपुर पाली से। मालाराम नोखा बीकानेर से। और भी बहुत सारे विद्यार्थियों के नाम आए हैं, जैसे मनीषा गुजर, जिन्होंने भी मेरे पास जो उत्तर भेजा, यानी और भी बहुत सारे विद्यार्थी थे लेकिन उनके उत्तर या तो समय पर प्राप्त नहीं हुए हैं या भूलवश भी रह सकता है, इसके लिए क्षमा करें और आप जल्दी से जल्दी भेजें। मुझे अवगत भी कराएं कि मेरे उतने उत्तर सही थे लेकिन फिर भी जारी नहीं हुए, मेरा नाम अनाउंस नहीं हुआ, तो आप मुझे अवगत करवाएं। अगले वीडियो में आपका नाम निश्चित रूप से बोला जाएगा और सुधार करके बोला जाएगा। और मैं सोचता हूं कि आप निश्चित रूप से अपने उत्तर समय पर भेजेंगे। उत्तर तालिका जिस प्रकार कई विद्यार्थियों के उत्तर जो है, जैसे मान लो प्रश्न एक लिखा, एक के आगे क, प्रश्न संख्या दो उसके आगे गए, इस प्रकार लिख करके भेजे। इस प्रकार के उत्तर स्वीकार्य नहीं है। आपको क है, क में ऑप्शन कौन सा है वो लिख करके भेजना है। तो उम्मीद करता हूं कि आप अगले वीडियो में और अधिक विद्यार्थी जो है वो उत्तर लिख कर भेजेंगे, ताकि आपके नामों की अनाउंस है वो और, और ही अच्छे तरीके से की जाए। अब हिंदी अनिवार्य का एक मेगा टेस्ट होगा जिसमें सभी विद्यार्थी भाग लें, जिसमें साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स और सभी जो संकाय के विद्यार्थी हैं वो भाग लेंगे। और आपके यानी एक हिंदी अनिवार्य का मेगा टेस्ट होगा। उम्मीद करता हूं कि अगला ये वीडियो जो है, आज का वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है। इसमें इतने प्रश्न सटीक दिए हुए हैं कि आप इनके उत्तर आपको जैसे सोचने पर मजबूर होना होगा, सोच कर के आप उत्तर दीजिएगा ताकि आपका नाम भी अनाउंस किया जाए। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और प्रश्नों की शुरुआत करते हैं आज का वीडियो। आइए शुरू करते हैं टेस्ट श्रृंखला टू हिंदी साहित्य कक्षा बारह, जिसमें पहले की तरह इसमें भी प्रश्नों की संख्या तीस है और पूर्णांक भी इसके तीस हैं। देखिए ये जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा है, इसे आप पूर्ण पूरे प्रश्न देखें, देख करके और इनका उत्तर आप अवश्य ही भेजें।
देखिए पहला प्रश्न पहला प्रश्न है कि खींच ले चला काल धीवर अनंत में, इसमें अलंकार है, अर्थात कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा, यमक, रूपक, उपमा। इनमें से आपको चूज करके बताना है। दूसरा प्रश्न है इसमें, धर्मराज व्यंजित करते तुम मानव की कदराई। धर्मराज व्यंजित करते तुम मानव की कदराई, और इसमें कदराई का क्या अर्थ है? मनुष्य की कद्र, कायरता, कर्तव्य निर्वहन, कर्मठता। इनमें से कौन सा अर्थ है वो आपको भेजना है। प्रश्न संख्या तीन देखिए, मुक्त छंद के प्रवर्तक माने जाते हैं मैथिली शरणगुप्त, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेव वर्मा। इनमें से कौन है जो मुक्त छंद के प्रवर्तक माने जाते हैं? अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है सुमित्रानंदन पंत का मूल नाम था। सुमित्रानंदन पंत का मूल नाम क्या था? गुसाई दत्त, रामदत्त, हरिदत्त, प्रयागदत्त। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है जयशंकर प्रसाद की रचना जिसे ब्रज और खड़ी बोली दोनों भाषाओं में प्रकाशित किया गया, यानी उसे ब्रज में भी लिखा गया है और खड़ी बोली में भी लिखा गया है, वो कौन सी रचना है? कानन कुसुम, लहर, प्रेम पथिक, आकाशदीप। इन चारों में से आपको बताना है। छठा प्रश्न देखिए, छठा प्रश्न है कि भारत माता है, अर्थात भारत माता क्या है? ग्रामवासिनी, नगरवासिनी, पातालवासिनी, महलवासिनी। इनमें से ऑप्शन चूज करके आपको बताना है। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ? 1908 ईस्वी में, 1907 ईस्वी में, अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में, 1890 ईस्वी में। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके, राम की शक्ति पूजा काव्य का आशावादी संदेश है। राम की शक्ति पूजा काव्य का आशावादी संदेश है। शत्रु को हराने के लिए हर संभव प्रयास किया जाए, पराजित होकर भी मन से हार स्वीकार नहीं करें, जीत की आशा नहीं होने पर शत्रु से समझौता कर लें, नैतिक अनैतिक युक्तियों से शत्रु को हराने का प्रयास किया जाए। इसमें आपसे आपको बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा और इसे हल करके आप भेजें। प्रश्न संख्या नौ देखिए, प्रश्न संख्या नौ में है कि जयशंकर प्रसाद कृत रचनाएं, रचना जो अधूरी रह गई थी, जयशंकर प्रसाद की कौन सी रचना अधूरी रह गई थी? कंकाल, तितली, इरावती, अजातशत्रु। इनमें से आपको बताना है।
नौवां प्रश्न देखिए, नौवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से दिनकर जी की रचना नहीं है। इनमें से तीन रचनाएं दिनकर की है, एक नहीं है। रश्मिरथी, सात गीत वर्ष, रेणुका, रसवंती, ये इन चारों में से आपको बताना है कौन सी रचना है जो दिनकर जी की नहीं है। पेसोला की प्रतिध्वनि कविता किस काव्य संग्रह में संग्रहित है? कौन सा काव्य संग्रह है जिसमें ये संग्रहित है? कानन कुसुम में, लहर में, झरना में, चित्राधार में, कौन से में है बताना है। बारहवां प्रश्न है आपके कि जयशंकर प्रसाद मूलतः कवि रहे हैं, मुक्त छंद के प्रवर्तक कवि, प्रेम और सौंदर्य के कवि, रोमानी काव्य धारा के कवि और वीर रस के कवि। कौन सी धारा के कवि रहे हैं वो आपको बताना है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है आपके कि राम रावण युद्ध के समय श्री राम निराश हो जाते हैं क्योंकि रावण की प्रबल शक्तियों को देखकर, शक्ति को रावण के पक्ष में देखकर, रावण की अनगिनत सेना को देखकर, रावण की मायावी शक्तियों को देखकर। इनमें से कौन सा है जिसे आपको ऑप्शन सही लगता है? चौदहवां प्रश्न है कि राम को शक्ति की उपासना करने का सुझाव दिया किसने दिया? हनुमान ने, सुग्रीव ने, जाम्बवान ने, नल और नील ने। इनमें से किसने दिया वो बताना है। प्रश्न संख्या पंद्रह देखिए, प्रश्न संख्या पंद्रह में जयशंकर प्रसाद को किस काव्य रचना पर मंगला प्रसाद पारितोषिक से सम्मानित किया गया? कानन कुसुम पर, कानन कुसुम, कामायनी, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त एवं ध्रुव स्वामिनी। इनमें से कौन सा है जिससे उन्हें सम्मानित किया गया, यानी मंगला प्रसाद पारितोषिक मिला? सोलहवां प्रश्न है आपके कि हाथ में तलवार उठाकर युद्ध में मरना मारना अनुचित नहीं होता, जब युद्ध अपने अधिकारों की रक्षा के लिए हो, किसी का राज्य छीनने के लिए हो, किसी को कोष प्राप्त करने के लिए हो, किसी का कोष प्राप्त करने के लिए हो, किसी सुंदरी को पाने के लिए हो। चारों में से जो सही ऑप्शन है वो आपको भेजना है। सत्रहवां प्रश्न देखिए, सत्रहवां प्रश्न है कुरुक्षेत्र काव्य के अनुसार शांति का प्रथम न्यास है। शांति का प्रथम न्यास कौन सा है? अन्याय, न्याय, द्वेष, ईर्ष्या, कौन सा है वो बताना है। अठारहवां प्रश्न देखिए, अठारहवां प्रश्न है अरुण यह मधुमेह देश हमारा प्रसाद जी के किस नाटक में उल्लेखित है? अरुण ये मधुमेह देश हमारा जहां पहुंच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा, ये एक गीत है जो कि प्रसाद जी के एक नाटक में लिखा हुआ है। उस नाटक का नाम बताना है। ध्रुव स्वामिनी, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, विशाखदत्त, इनमें से कौन सा है उसमें बताना है।
उन्नीसवां प्रश्न देखिए, उन्नीसवां प्रश्न है, कुरुक्षेत्र काव्य के अनुसार शांति का प्रथम न्यास कौन सा है? ये प्रश्न पहले आ गया है, इसलिए आप इस प्रश्न को हल नहीं करें, क्योंकि ये सेम प्रश्न है वो आ गया है पहले, तो आप ये उन्नीसवां प्रश्न आप हल नहीं करें। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, कवि ने नर व्याघ्र किसे कहा है? कवि ने नर व्याघ्र किसे कहा है? कर्ण को, भीम को, दुर्योधन को, अर्जुन को, किसको कहा है वो लिख के भेजना है। इक्कीसवां प्रश्न देखिए, इक्कीसवां प्रश्न है, कुरुक्षेत्र के तृतीय सर्ग में वार्तालाप हो रहा है अर्जुन और श्री कृष्ण के बीच, भीम और युधिष्ठिर के बीच, दुर्योधन और कृष्ण के बीच, भीष्म और अर्जुन के बीच, किसके बीच हो रहा है वो लिख के बताना है। बाईसवां प्रश्न देखिए, अचल रहे साम्राज्य शांति का जियो और जीने दो, इसमें क्या है? यानी किसका संदेश है? जीवन जीने का संदेश है, कृत्रिम शांति पर व्यंग्य है, शांति का साम्राज्य अचल होता है, उपयुक्त सभी। इनमें से जो ऑप्शन सही है वो लिख के बताना है। धरती कितना देती है कविता आधारित है, किस पर आधारित है? वीरोचित भावों पर, भाग्यवादी दर्शन पर, कवि के ऐतिहासिक अनुभव पर, साहित्य दर्शन पर। इनमें से कौन सा सही है वो बताना है। प्रश्न संख्या 24, भारत माता कविता में कवि पंत ने वर्णन किया है किसका? भारतवर्ष के प्राकृतिक सौंदर्य का, भारत की दीनहीन दशा का, भारत के ऐतिहासिक महत्व का, भारत के राजनीतिक विकास का। कौन सा है वो चूज करके आप बताएँ। पच्चीसवां प्रश्न देखिए, भारत माता कविता में भारत माता का आंचल कैसा दिखता है? सजा संवरा, धूल भरा और मेला सा, संपन्न और विकसित, मनमोहक। भारत माता का आंचल है वो कैसा दिखता है भारत माता कविता के अनुसार वो आप बताएँ। छब्बीसवां प्रश्न देखिए, छब्बीसवां प्रश्न है, पंत जी के किस कविता संग्रह पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? पंत जी के कौन से कविता संग्रह पर उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? ग्राम्या, युगांत, चिदम्बरा, वीणा। इनमें से आपको बताना है। सत्ताईसवां प्रश्न देखिए, सत्ताईसवां, भारत माता कविता किस संग्रह से ली गई है? चिदम्बरा से, ग्रंथि से, उत्तरा से, ग्राम्या से। यानी ये वैसे इनके सारे ही हैं, लेकिन इनमें से कौन सी रचना है या कौन सा काव्य संग्रह है जिसमें भारत माता कविता का संग्रह किया गया है, वो लिया गया है।
और आगे देखिए, धरती कितना देती है, कविता में कवि ने संदेश दिया है। ये धरती कितना देती है, किसका संदेश दिया है? हम जैसा बोएंगे वैसा पाएंगे। समझ नहीं पाया था मैं उसके महत्व को, और फल फूल कर मैं मोटा सेठ बनूंगा। इनमें से कौन सा संदेश देती है वो संदेश आप बताएं। प्रश्न संख्या उनतीस देखिए, निम्नलिखित में से खड़ी बोली में लिखित रचना, इनमें से कौन सी रचना जो खड़ी बोली में लिखी हुई? रामचरितमानस, मदनाष्टक, खेट कौतुकम, रास पंचाध्यायी, इनमें से ऐसी कौन सी रचना है जिसको खड़ी बोली में लिखा गया है? अंतिम प्रश्न देखिए, काज परे कछु और काज सरे कछु और, इसमें रहीम ने किसका वर्णन किया है? मनुष्य की कर्मठता का, मनुष्य की स्वार्थी प्रवृत्ति का, मानव मन में उत्पन्न कार्यों का और मानव मन की भावुकता का, मनुष्य की भावुकता का। इनमें से किसका वर्णन किया है वो आप बताएं। आ, ये था अंतिम प्रश्न। और आप सभी ये जो इन प्रश्नों की जो उत्तर तालिका है वो आप लिख करके, जैसे प्रश्न संख्या एक में कौन सा उत्तर है, प्रश्न संख्या दो का कौन सा उत्तर है, जैसे प्रश्न संख्या एक में कौन सा ऑप्शन, जैसे तीन नंबर ऑप्शन है, तीन नंबर ऑप्शन का ऑप्शन क्या है, जैसे यहाँ पर भारत है तो वो ऐसे लिख करके भेजना। वैसे पहले भी बताया हुआ है। आप सभी ये जो उत्तर हैं वो आप nine six one zero two zero eight two nine five, nine six one zero two zero eight two nine five पर भेजें। इसमें एक प्रश्न रिपीट हुआ है और उस रिपीट प्रश्न को आप हल नहीं करें, सिर्फ उनतीस प्रश्न ही आप हल करके भेजें। एक से उनतीस तक आप हल करके भेज दें। या एक ये भी हो सकता है कि उस प्रश्न जो रिपीट हो गया है उसका उत्तर भी आप लिख के भेज दें, ताकि जो रिपीट हो जाएगा वो रिपीट हो जाएगा, उसमें वो आपका सही उत्तर है तो सही माना जाएगा। इसलिए आप निश्चित रूप से इन उत्तरों को जब तक की जारी की जाती है, की अपलोड होने से पहले, आंसर की अपलोड होने से पहले पहले जिनके उत्तर आ जाएंगे, जो उत्तर सर्वश्रेष्ठ सही होंगे उनके नाम अगले वीडियो में प्रकाशित किए जाएंगे, उनका नाम अनाउंस किए जाएंगे। इसलिए आप अपना नाम, पता, पता कंप्लीट रूप से भेजें, जैसे आपका नाम, विद्यालय का नाम, गांव का नाम और इसके साथ साथ तहसील और ज़िले का नाम भी आप निश्चित रूप से लिख करके भेजें ताकि आपका नाम अनाउंस किया जा सके। आज बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।